इसके पिछले वीडियो में मॉडल कंपोनेंट को क्रिएट किए थे। इस वीडियो में डैशबोर्ड पेज को क्रिएट करेंगे। ये डैशबोर्ड का डॉक्स है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इसके हेल्प से डैशबोर्ड को क्रिएट करने वाले हैं। सबसे पहले पेज के अंदर एडमिन फोल्डर क्रिएट करेंगे। एडमिन फोल्डर के अंदर डैशबोर्ड फोल्डर क्रिएट करेंगे और डैशबोर्ड के अंदर डैशबोर्ड डॉट जे एस एक्स को क्रिएट करेंगे। तो प्रोजेक्ट को वी एस कोड में ओपन करेंगे, पेज के अंदर एडमिन में जाएंगे और यहाँ पे डैशबोर्ड क्रिएट किया गया है। यहाँ पे डैशबोर्ड के अंदर डैशबोर्ड डॉट जे एस एक्स है। डैशबोर्ड का राउट स्टार्टिंग में क्रिएट कर लिया गया है, तो यहाँ पे डैशबोर्ड का राउट यहाँ पे क्रिएट हो गया है। केवल डैशबोर्ड का यूआई को डिज़ाइन करना है। यहाँ पे डैशबोर्ड डॉट जे एस एक्स को कॉपी करेंगे तो इसका आउटपुट कुछ इस तरीके से आएगा। तो यहाँ से इसे कॉपी करेंगे और डैशबोर्ड डॉट जे एस एक्स में पेस्ट कर देंगे और एडमिन पे क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये फोर आइटम्स हैं और इसको फ्लेक्स करेंगे तो ये रो में दिखेगा और ये रिस्पॉन्सिव भी है। मोबाइल में सीक्वेंस वाइज दिख रहा है और यहाँ पे इनर शैडो का यूज किया गया है और यहाँ पे आइकन्स के लिए React आइकन्स का यूज किया गया है। तो ये बहुत ही सिंपल सा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।